नमस्कार दोस्तो स्वागत है डेली स्टेडी में जैसा कि आपको पता होगा कि मैं आपको टोपिक वाईज कोस्टन्स करा रहा हूँ दोस्तो आज हम मौर्योत्तर काल से प्रस्न लेकर आया हूँ तो चलिए शुरू करते हैं पहला प्रसन आपके स्क्रीन पर है मिलिंद पान्हो क्या है बौध अस्थल, बुध का एक नाम कला का बौध नाम या फिर बौध पाट मिलिंद पान्हो क्या है तो यहाँ पर सहे जबाब होगा मिलिंद पान्हो बौध पाठ है option D यानि की एक गरंत है आगे चलते है question number 2 आपके screen पर चरक किसके राज चिकित सकते हर्स, चंदरगुप्त, मौर्य, असोक या फिर कनीश्क तो यहाँ पर सही जवाब होगा option D चरक कनीश्क के राज चिकित सकते option D सही जवाब है दोस्तो आपको ध्यान रखना है कि चरक को चिकित सा का जनक माना जाता है और चरक ने चरक सहिंता की रचना की है ये बात भी आप ध्यान रखेंगे आगे चलते हैं question number 3 कर लेते हैं question number 3 है कुसान काल में भारतिय और ग्रीक सहली के मिस्रन से विक्सित कला विद्याले को किस नाम से जाना जाता है कुसान कला, फार्सी कला, गंधार कला या फिर मुगल कला तो यहाँ पर सही जवाब होगा option C गंधार कला कुसान काल में भारतिय और ग्रीक सेली के मिले हुए विक्सित कला विद्याले को गंधार कला के नाम से जाना जाता है option C सही जवाब है आगे चलते हैं question number 4 कर लेते हैं question number 4 है कौन सी कला ग्रीको बहुत कला के नाम से भी जानी जाती है गंधार कला, मथुरा कला, सुंग कला या फिर मधुबनी कला ग्रीको बहुत कला के नाम से इन में से किसे जाना जाता है तो यहाँ पे सही जवाब होगा option A गंधार कला दोस्तो गंधार कला के संडक छक कोन थे तो धियान रखियेगा सैक एवं कुसान थे आगे चलते हैं, कुसान नमर पांच वाँ कर लेते हैं कुसान वंस के परसिद राजा का नाम बताईए कनिस्क, पुलकेसीन, हर्स या फिर विक्रमा दीतिया तो यहाँ पे सही जवाब होगा कुसान वंस के परसिद राजा थे कनिस्क, option A दोस्तों, एक बात आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आप से एक प्रसिद पूछा जाएगा कि सक संबत की सुरुवात कव की गई थी तो ध्यान रखिएगा, सक संबत की सुरुवात जो है, 78 इसवी में की गई थी और यही 78 इसवी कुसान वंस के राजा नमर 6 करते हैं, कोस्तों नमर 6 है कनिस्क किस वर्ष में राज सिहासन पर आरूड हुए यह मैं आपको पीछे बता चुका हूँ कनिस्क 78 इसवी में सिहासन पर बैठा है, ओके, ओप्शन B सही जवाब है, और आप यह जरूर ध्यान रखेंगे यह 78 इसवी में सक संबत की शुरुवात हुई थी आगे चलते हैं, कोस्त नमर 7 कर लेते हैं कोस्त नमर 7 है, सक संबत किस ने और कब शुरू किया था, कदाफिसिस ने 58 इसा पूर्व में रूद्रदामन प्राथम ने 78 इसवी में विक्रमावदित्य ने चलते हैं, कोस्त नमर 8 कर लेते हैं कोस्त नमर 8 है, काफी अच्छा है बौध धर्म का संबक चक कुसान सासक कों था? कौटिली, असोक विक्रमादित्य या फिर कनिस्क बौध धर्म का संबक चक कुसान सासक कों था? तो यहां पे सही जबाब होगा option D कनिस्क दोस्तों आपको ध्यान रखना है एक बात यहां पर की कि कनिस्क के सासन काल में कस्मीर के पुंडल वन नामक अस्थान पर बौध का चौथा संगिती का अवजन किया गया था ओके ये भी पूछा जाता है चलिए आगे चलते हैं अगला प्रस्ण है question number 9 कला की गंधा से लिए ये कनिस्क के सासन काल में पनपी थी option C सही जवाब है आगे चलते हैं question number 10 आपके screen पर है प्राचीन काल में निमलखीत में से कौन कलिंग का एक महान सासक था आजात सत्रू बिंदुसार खाडवेल या फिर मयूर सर्मन प्राचीन काल में कलिंग का एक महान सासा किन में से कौन था तो यहाँ पे सही जवाब होगा option C खाडवेल और दोस्तों खाडवेल का संबंध जो है कलिंग के चेदी वन से है ओके चेदी वन से है किसका खाडवेल का संबंध आगे चलते है question number 11 कर लेते हैं अच्छा है तो यह मैं आपको पीछे ही बता चुका हूँ इसका सही जवाब होगा option B कलिंग के option B सही जवाब है आगे चलते है question number 12 कर लेते हैं कलिंग साषक खाडवेल ने संबंध दिया था किस धर्म को हिंदू धर्म को सेव धर्म को बोध धर्म को या फिर जैन धर्म को कलिंग साषक खाडवेल ने किसका संबंध चन किया था तो यहाँ पे सही जवाब होगा, option D, कलिंग सासक खारवले ने जैन धर्म को संडक्षन दिया था, option D सही जवाब है, आगे चलते हैं, question number 13 कर लते हैं, काफी अच्छा प्रस्ण है, साथ वहन का सबसे बरा सासक कौन था, साथ करनी प्रत्थम, गौत्मी पूत्र साथ करनी, सिम बी सही जवाब है, आगे चलते हैं, इस आखरी question है, निमलखीत में से, विद्या की सबसे पुरानी पीठ कोन सी है, तक्षिला, नालंदा, उजयन या फिर विक्रम सिला, काफी इंपोर्टेंट है, और ये प्रस्ण काफी बार रिपीठ हुए हैं, इन में से कोन सी पीठ जो में है, तो दोस्तों मैं आपको 14 important questions complete करा दिये हैं, अब मैं आप से एक प्रस्ण पूछता हूँ, कि आप ये बताईए, ये जो तक्सिला, विष्व की सबसे पुरानी बिद्या पीठ है, ये जो पाकिस्तान में है, पाकिस्तान की वर्तमान में राजधानी कहां है, ये आप नीचे comment में बताईएगा, और अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो पिलिज विडियो को like कर दिजिएगा, और कम से कम आप इस विडियो को 5 लोगों के साथ share जरू कर दिजिए, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करके, bell icon को press जरू कर दिजिएगा, और अपन नेक्ट वीडियो